जो है कि जब तक जार्खन 47 वापस नहीं होगा अब तक ना बाल कटाएगा ना साधी करेगा कि वो नोकरी देने के लिए वो बिग्यापन नहीं निकाला गया है वो एलक्सन फंडिंग के तैयारी किया जा रहा है दुजार चोबिस के लिए और आप क्या कहेंगे हजारी बाग से आज का यह मैदान और जनसालाब से अच्छी है कि दुजार चोबिस में बदला होगा और आज बदलाव सेंकल महा सबाग है और आज हम हजारी बाग की धरती है हजारी बाग करती है और हजारी बाग क्या है और निश्ची थी आज हम इस मैदान से चुकिए अभी कुछ देरी पहले जब हम आये थे तो मिडिया बंदूने में सवाल किया था कि आप सिली से आते हैं और सिली के विदायक आज सुप्नी मुखावी बगल में कर्च करम है तो हम यही कहेंगे कि यह बदलाव जो संकल्प है हम सिली से इसको कहादना चाहते हैं कि वह जो भीड था वह भीड कोल्डिंग का पेपसी का नास्ता का खाना का मुर्गा का धारु का और यह जो भीड था सोसितों का बंचितों अधिकार हनन हुआ है वैसे च्छात्रों का हुआ है तो निस्ची थी हम लोग का भी मांसुन सब्र जो आने वाला है मांसुन सब्र में हम लोग फिर बला अंदुलन का एलान करेंगे अजर 47 नहीं होगा अब आपस नहीं होगा देवेंदर्दा क्या बोलेंगे यह बदलाव हम यही मैसेज दिना चाहेंगे कि बदलाव कब होता है जब सोसन अत्याचार जुर्म चरम पर हो बदलाव तब होता है जब यहां के MLMP जनता के बीच जाते हैं तो बड़े-बड़े वादा करते हैं बोलते ही जूटने हैं लिखते भी जूटने हैं यह साथ्ची है अपने इतने विवायक करके दिया है कि 47 ने चले हैं और हद्यान की बात करते हैं और पिक्यापन में जार्खन सब्द को गायब कर दी है तब बदलाव की जुरत है इसलिए आज इस मैदान से संदेश है इस बदलाव का संकल्थ में सबातीर को मेंसेज है कि अब लोग सावागिता दीजिए धर्खन को परिवर्तन के लिए पाचो प्रमंडल के सभी सभाज के सभी जार्खन के को चुछाई कि हम लोग को एक जुट हो करके बारी पाख्यां के ताकत को दवस्ट करना होगा और जार्खन के किसान हो मल्कार हो जात्का हो सब के हित के सब्सक्राइब के लिए इस माती के लिए इस राज के लिए अने वाला पीड़ी के लिए और यहां बदलाव के लिए इस पूर्ण का पर सब्सक्राइब करें नीजर कि लिए जया हुआ के जैसे आप बिधायक मेटे आप के लिए चले माइव समय कर तो कई बार कि देवेंदर नात्मा तो जो है कि जब तक जारकन 47 वापस नहीं होगा अब तक ना बाल कटाएगा ना साधी करेगा ददा एक चीज आप राजपाल से तो क्या कुछ अस्वासन दिया गया कि आप दो कहा रखा जाए कि नहीं रखा जाए कितना दिन में कि अभी तक मेरे पास वैसे मामला आते हैं जो विदायक या सांसाथ सदन के अंदर जो है वह बात को नहीं सुनते हैं वैसे मामला हमारे पास आते हैं और इतना बड़ा पोथी देखके अस्चेर किये कि आपके बहत्तोर विदायक लीक के दिये हैं और हर मंच पे कर रहे हैं कि 47 नहीं चलतो उसके बावजुद नीती नहीं बना रहे हैं या राजपाल महदोया अपने माथा पर हाथ लेते हुए पूरा गंबिरता से पूरे द 37 जो है कि 3rd और 4th कलास की नौकरी पर उसका हग है और संबिधान का अनुचेद 244 का 1 के ताथ राजपाल को अधिकार है कि सरकार को विसेश सेवा यानि नियोजन पर दिसा निर्देश और आदेश करने का उसमें प्रावधान है इसलिए हम इसका च्छानबिन करते हुए अ हम बरतमान सरकार को निर्देश देंगे और इसका जबाब मागेंगे कि आखिर लिखने के बावजूद भी नीति क्यों नहीं बन रहा है कहां दिक्कत हो रहा है तो हमको जो समझ में आ रहा है कि धारखन के आसपास राज के जो परोसी माफिया लोग है जो इस राज को लु वो नोकरी देने के लिए वो भी ग्यापन नहीं निकाला गया है वो एलक्सन फांडिंग का तैयारी किया जा रहा है दुआजार चोबिस के लिए और हम जिस परकार जुनियर इंजिनियर का एक के एक के अभियार्थी को बीस बीस लाक में कोस्टेन बेचा गया था लेकिन दुर्भाइग जतना सीड था सीड से डवल इस्टूडेंट को कोस्टेन बेचा जा रहा है मतलब कोस्टेन बेचने वालों को भी नोकरी देने का गैरेंटी नहीं है या सिर्फ एलेक्शन फंडिंग किया जा रहा है अभी मैं बता दरहों कई कान पे सुना ही पड़ रहा है सीड बेचने का तयारी किया जा रहा है अपका पलस्टू पीजीटी का जो है कि सीड बेचने का तयारी किया जा रहा है लेब सिस्टेम टेकनिसियन में तो बोला जा रहा है कि सर्टिफिकेट जमा कर यह कोस्टेन दिया जाएगा जब कोस्टेन मिलेगा तो बाद में 20 लाग रुपिया दिया जाएगा और हम यह बात हम नकार नहीं सकते हैं चुकि जो जो जे एसेसी का जो चेर्मेन सुधीर तृपाथी है वह बहुत भरस्ट बेखती है वह जो पीएसी में रहते हुए जो एकी बहुत भरस्ट किया है जो बहुत उसका सिब्याई जाज चल रहा है उस का पुष्टे भी वाओन